छह अक्टूबर यानी कि कल instagram की टेंथ एनिवर्सरी थी। तो अगर हम लोग बात करें यहाँ पे instagram की शुरुआत कब हुई थी, तो instagram की शुरुआत छह अक्टूबर दो हज़ार दस को हुई थी। तो कल यानी कि छह अक्टूबर दो हज़ार बीस को instagram के दस साल पूरे हो गए। तो ऐसे में instagram यहाँ पे टेंथ एनिवर्सरी मना रहा था कल। तो instagram यहाँ पे एक नया update लेकर आया जो कि टेंथ एनिवर्सरी के तौर पर वो update आया हुआ है। वो update क्या है मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो उस update के बारे में मैं आप लोगों को थोड़ी सी जानकारी शुरुआत में दे देता हूँ, फिर हम लोग वीडियो में जानेंगे उस update को कैसे हम लोग अपने instagram में अप्लाई कर सकते हैं। तो वो update ऐसा है कि आज तक के जितने भी instagram के लोगो रहे हैं तो वैसा लोगो हम लोग अपनी होम स्क्रीन में सेटअप कर सकते हैं और उसी लोगो के साथ instagram को यूज़ कर सकते हैं। यानी कि जो instagram का पहला लोगो था, दूसरा लोगो था, आज तक जितने भी instagram के लोगोज रहे हैं वो सारे लोगोज हमें देखने को मिलेंगे। तो उसके ज़रिए हम लोग अपने होम स्क्रीन पे उसको सेटअप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरी इस update की जानकारी देने वाला हूं। तो अगर आप लोग इस instagram के नए update को यूज़ करना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहें। ऑल्सो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि मैं ऐसे ही और update से रिलेटेड वीडियोस बनाऊं तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। सो मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं manish for YouTube channel. So बिना टाइम गवाए आज किस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। ओके गाइस, तो चलिए मैं आप लोगों को instagram के नए update के बारे में बताता हूं। तो उसके लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे प्ले स्टोर में चलना होगा और मैं प्ले स्टोर में चलने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ ताकि सबसे पहले हम लोग अपना instagram ऐप update कर लें। अगर आप लोग update नहीं करेंगे तो वो update आपको नहीं मिलेगा। सो मेक श्योर आप लोग यहाँ पे प्ले स्टोर पर आके या फिर डायरेक्ट कहीं से भी आप लोग इस ऐप को update ज़रूर कर लें। अब मैं आपको एक चीज़ और एक्सप्लेन कर दूँ, ये जो update है वो कल ही आ गया था, बट मैं किसी रीज़न की वजह से इस वीडियो को नहीं बना पाया। बट there आए दुरुस्त आए, बट वीडियो तो आ गई ना। तो इसी बात पे यार कमेंट और लाइक ज़रूर कर देना। चलिए हम लोग यहाँ से ऐप को ओपन करते हैं। अब ऐप को ओपन करेंगे तो यहाँ पे मेरा instagram ओपन हो जाएगा। अब मैं अपने instagram में आ गया हूँ, जैसा आप देख सकते हैं। आप लोग चाहें तो मुझे instagram पर आके फॉलो कर सकते हैं। मेरा यूज़र नेम है manish for you, ठीक है। सो आप लोग सर्च करिएगा और फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। अब हम लोग आते हैं यहाँ पे instagram में। अब instagram में आने के बाद हमें यहाँ पर क्लिक करना है और हमें चलना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आ जाते हैं। अब सेटिंग्स में आने के बाद आप लोगों को जैसे आप लोग update कर लेंगे उसके बाद आपको ऐसा स्क्रॉल करना है। अब जैसे आप लोग स्क्रॉल करेंगे उसको अच्छे से स्क्रॉल करना है। यहाँ पे ऐसा करेंगे तो यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखाई दे रही है, जैसे मैं आपको जूम करके बता देता हूँ। यहाँ पे instagram लिखा हुआ है to celebrate our birthday this month you can add home screen shortcuts using your favourite icon below, thanks for being a part of our story and using Instagram to share yours वगैरह वगैरह, जो भी यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ है। सो ये मेरे हिसाब से update लॉन्ग टर्म update नहीं है, शायद ये एक मंथ रहेगा यहाँ पे, बट जितने दिन भी हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो instagram के यहाँ पे जितने भी आइकन्स आज तक जितने भी instagram के लोगो रहे हैं शायद, क्योंकि मैंने इतने सारे लोगोस नहीं देखे, मुझे एक दो याद है, एक ये वाला याद था और फिर जब से मैं यूज़ कर रहा हूँ शायद ऑफिशियल जो अभी लोगो है वही वाला है। तो यहाँ पे ये जितने भी लोगोज़ हैं हम लोग इसको यूज़ करने वाले हैं। तो एग्जांपल अगर आप लोगों को सबसे पुराना वाला जो क्लासिक वाला है, जो ये वाला लोगो, अगर आपको इसके ज़रिए यहाँ पे instagram यूज़ करना है, आपको इस पर क्लिक करना है, उसको ऐड पे क्लिक कर देना है। अब है ना, आप चाहें तो सारे लोगों को यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं फटाफट, जितने भी यहाँ पे हैं मैं सब कर रहा हूँ, बस मैं आपको बता रहा हूँ कैसे आपको करना है। आप चाहें तो एक दो, क्योंकि ओपन तो instagram ही होना है, आपका ऑफिशियल ऐप ही ओपन होना है। तो यहाँ पे आप ऐड चाहे जितने कर लें, आपका instagram ही ओपन होगा। यहाँ पे हम लोग सारे ऐड कर लेते हैं, ठीक है। सो यहाँ से लगभग हमने जितने भी हैं लाइट वाला भी ऐड कर लेते हैं, ऐड पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ से ऐड हो गया। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ ये आपको कहाँ मिलेंगे। सबसे लास्ट में आना पड़ेगा। तो यहाँ हम लोग देख सकते हैं हमारे जितने भी instagram थे, जितने भी क्लासिक लोगो थे और जो अदर लोगोज थे वो वाले instagram आ गए हैं। तो अगर आप लोग सोच रहे हैं कि आप लोगों को इनमें अलग अलग अकाउंट्स ओपन होंगे, तो मैं आपको बता दूँ जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। जस्ट आपको यहाँ पे जैसे आप कोई भी instagram को ओपन करेंगे तो आपका यहाँ पे ऑफिशियल ही instagram यहाँ पे ओपन होने वाला है। जैसे मैं यहाँ से क्लासिक को ओपन करता हूँ अब आपके सामने, तो ये देखिए यहाँ पे ऑफिशियल instagram ओपन हो रहा है। तो यार ये instagram की टेंथ एनिवर्सरी थी, instagram के दस साल पूरे हो गए थे, तो इस वजह से instagram इस update को लेके आया हुआ है। सो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे ऐसे किसी अमेजिंग और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay tuned with Manish for you.